नमस्कार जी modi साहब, मैं साइलू लालू मुत्तनवाड़, महाराष्ट्र, नांदेड़ लोकसभा क्षेत्र से हूँ।
नमस्कार।
मेरा बूथ क्रमांक 108 है। सर जी, मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ। सर, आप कांग्रेस के अटकने, लटकने और भटकने की रवैये की बात काफी करते हैं। आप बताते हैं कि हमने बहुत सी लंबित परियोजनाओं की हमारी सरकार ने पूरा कर लिया है। आप इस बात का कुछ उदाहरण दे सकते हैं कि हमने किन किन लंबित परियोजनाओं का पूरा किया है? धन्यवाद।
देखिए, पिछले साढ़े चार वर्षों में आपने देखा होगा कि सरकार के काम करने के तरीके में पूरी तरह से बदलाव आया है। अब परियोजनाएँ न केवल शुरू होती हैं बल्कि समयबद्ध तरीके से पूरी भी होती हैं। जो योजनाएँ हमने शुरू की हैं उन्हें तो हम पूरा करते ही हैं, पर जो पहले से लटकी चली आ रही हैं उनको भी हम पूरा कर रहे हैं। चार दशकों से हमारे सैनिक one rank one pension O R O P की मांग कर रहे थे। आप सोच सकते हैं, चार दशकों तक ये मामला ऐसे ही लटका रहा, फाइलों में बंद पड़ा रहा। हमने इस मसले को सुलझाया और ओआरओपी के सपने को साकार किया। असम के लोग दशकों से बोगीबील ब्रिज का इंतजार कर रहे थे। आप सोच सकते हैं, देशवासियों को एक पुल के लिए दशकों तक इंतजार करना पड़ा। हमने चार साल के भीतर ही असम के लोगों को बोगीबील ब्रिज दे दिया। असम की गैस क्रैकर परियोजना, जो पूर्वोत्तर में सबसे बड़ी परियोजनाओं में से एक थी, आप सोचिए, तीन दशक पहले इसकी कल्पना की गई थी। इतना समय बीत गया लेकिन इसका काम पूरा नहीं हो सका था। लेकिन हमने इस परियोजना को पूरा करने का बीड़ा उठाया और 2016 में इसका काम पूरा भी कर दिया। हरियाणा के लोगों ने लगभग एक दशक तक कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेस का इंतजार किया और हमने चार साल के भीतर इसका काम पूरा किया। ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे के लिए दशकों से प्लानिंग ही चल रही थी, काम कुछ नहीं हो रहा था और हमने उसको भी पूरा किया। जब से हमारी सरकार आई है, हमने फर्टिलाइजर के आयात पर निर्भरता को दूर करने के लिए कई फर्टिलाइजर प्लांट्स को फिर से शुरू किया है। देश के 18,000 गाँव आजादी से अंधकार में जी रहे थे, उन्हें अंधकार में से बाहर निकालने का सौभाग्य हमें मिला।
देश के करोड़ों घर आजादी से अंधकार में जी रहे थे, उन्हें अंधकार में से बाहर निकालने का सौभाग्य भी हमें ही मिला। देश में लाखों करोड़ों किसानों को लाभान्वित करने वाली सिंचाई योजनाएं अटकी पड़ी थी। इन्हें शुरू कर, कर किसानों का जीवन बेहतर बनाने का सौभाग्य हमें ही प्राप्त हुआ। आजादी से देश में पिछड़े जिलों के नाम से कई जिले छूटे पड़े थे। हमने ना सिर्फ इनका नाम बदलकर आकांक्षी जिले रखा, बल्कि यह कार्यक्रम मिशन मोड में चलाया है। अब मैं आप ही के राज्य में चल रही विकास परियोजनाओं की बात करता हूं। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे एक ऐसी परियोजना है जो इन दो शहरों के बीच स्थित क्षेत्रों का रूप को बदल देगी। इससे दोनों शहरों के बीच यात्रा का समय घटकर केवल 12 घंटे रह जाएगा। इसे एक लाख करोड़ रुपए की लागत से बनाया जा रहा है। Delhi Mumbai industrial corridor manufacturing का हब के तौर पर विकसित हो रहा है। पूरी दुनिया इस मैन्युफैक्चरिंग हब में स्थान पाना चाहती है और पहले से ही ऐसे कुछ मेगा ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट्स पर तेजी से काम चल रहा है। Mumbai Ahmedabad high speed corridor काफी बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजना है। इस परियोजना से इस क्षेत्र के विकास की संभावनाओं को बढ़ावा मिलेगा। कुछ दिन पहले मुझे कल्याण में ठाणे भिवंडी कल्याण कॉरिडोर पर मुंबई मेट्रो लाइन पांच और दहिसर मीरा भायंदर मेट्रो लाइन नौ का शिलान्यास करने का अवसर मिला। सालों के इंतजार के बाद इसका काम शुरू हो चुका है। पिछले चार वर्षों में हमने मेट्रो परियोजनाओं में तेजी से काम किया है। मुंबई, पुणे, नागपुर शहरों में मेट्रो से वहां के लोगों के जीवन में बड़ा बदलाव आएगा। मैं प्रगति के माध्यम से हर महीने परियोजनाओं की स्थिति की समीक्षा करता हूं और परियोजना में अगर कोई समस्या सामने आती है तो वहीं तुरंत के तुरंत उसका हल निकाला जाता है। बीते साढ़े चार वर्षों में प्रगति के माध्यम से 12 लाख करोड़ रुपए से अधिक के निवेश वाली परियोजनाओं की समीक्षा की जा चुकी है। अब न केवल हम अपनी परियोजनाओं की शुरुआत अच्छी तरह करते हैं, बल्कि हम यह भी सुनिश्चित करते हैं कि परियोजनाएं समय पर पूरी हों।